हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप Facebook page delete कैसे करें, how to delete Facebook page permanently in 2023। Facebook page को 2023 में डिलीट करने के लिए आपको फेसबुक के ऑफिशियल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो जिसे आप फेसबुक के ऑफिशियल ऐप को ओपन करते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। Facebook page को 2023 में डिलीट करने के लिए आपको टॉप पे थ्री लाइन वाला ऑप्शन दिया, आपको इस थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप थ्री लाइन पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। Facebook page को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है डाउन एरो, तो आपको डाउन एरो पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप डाउन एरो पे क्लिक करोगे आपको नीचे की तरफ अपना Facebook page शो करेगा। तो मेरा Facebook page का नाम है टेक्निक जावाद, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट कर देने के बाद ये ऑटोमेटिक स्विच हो जाएगा, स्विच टू टेक्निक जावाद। तो Facebook page को 2023 में डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे टॉप पे थ्री लाइन वाला ऑप्शन दिया, आपको इस थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप थ्री लाइन पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। Facebook page को डिलीट करने के लिए आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करोगे एक न्यू ऑप्शन आ जाएगा सेटिंग्स, तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा settings and privacy. Facebook page को 2023 में डिलीट करने के लिए आपको नीचे की तरफ आ जाना है, एकदम नीचे। यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है योर इंफॉर्मेशन, योर इंफॉर्मेशन के नीचे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिल जाता है access and control. Facebook page को डिलीट करने के लिए आपको एक्सेस एंड कंट्रोल पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप एक्सेस एंड कंट्रोल पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा access and control, deactivation and deletion, temporary deactivate और permanently delete your page. Facebook page को 2023 में डिलीट करने के लिए आपको डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन, डीएक्टिवेटिंग और डिलीटिंग योर Facebook पेज. तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है डिलीट पेज, तो आपको डिलीट पेज पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा page deletion, before you delete we may able to help. तो यहाँ पे आपको बहुत सारा रीजन दिया है, तो आप कोई भी एक रीजन सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ I have a privacy concern.
तो जैसे आप I have a privacy concern पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, Facebook privacy on Facebook. Then यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जिससे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा, page deletion permanently delete page. Then यहाँ पे आपको नीचे तरफ आ जाना है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा, confirm deletion, confirm this is your page, before you permanently delete your page please enter your password. तो यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करने के लिए बोलेगा, तो यहाँ पे आपको अपना फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड एंटर कर देना है, फेसबुक प्रोफाइल का। तो मैं यहाँ पे अपना फेसबुक प्रोफाइल का पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। पासवर्ड एंटर कर देने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू ऑप्शन मिल जाता है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा confirm deletion, delete technique Jawad page and information. तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा, page deletion, delete this page. तो यहाँ पे एक बताया कि फेसबुक ने the following page will be deleted and you will be switch to Facebook name, you can reactivate within thirty days by logging in as Facebook name and going to account setting. तो ये बोला है कि अभी आपका Facebook PAGE को हम डिलीट कर देंगे, अगर आपको अपना Facebook PAGE को वापस लाना है तो आपको 30 दिनों के अंदर रीएक्टिवेट कर लेना है। तो रीएक्टिवेट करने के लिए आपको अकाउंट के सेटिंग में जाना है। देन यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया है डिलीट पेज, तो आपको डिलीट पेज पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप डिलीट पेज पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है, स्विच टू फेसबुक अकाउंट हो जाएगा। सो फ्रेंड, इसी तरीके से आप Facebook PAGE को डिलीट कर सकते हो परमानेंटली 2023 में। तो अभी आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ मेरा डिलीट हुआ है कि नहीं। तो चेक करने के लिए आपको फेसबुक ओपन करना है, देन यहाँ पे आपको इस थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप थ्री लाइन पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है पेजेस, तो आपको पेजेस पे क्लिक करना है। जैसे आप पेजेस पे क्लिक करोगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा जो पेज है रिमूव हो चुका है। तो आप भी इसी तरीके से Facebook PAGE को डिलीट कर सकते हो परमानेंटली 2023 में। एक और बार मैं चेक करके दिखाता हूँ। तो चेक करने के लिए आपको इस डाउन एरो पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप डाउन एरो पे क्लिक करोगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा Facebook PAGE फेसबुक अकाउंट से रिमूव हो चुका है। सो फ्रेंड, इसी तरीके से आप Facebook PAGE को डिलीट कर सकते हो परमानेंटली 2023 में।
तो अभी आपको बताता हूँ किस तरीके से आप Facebook page को रीएक्टिवेट कर सकते हो। तो Facebook page को रीएक्टिवेट करने के लिए आपको फेसबुक के ऑफिशियल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो जिसे आप फेसबुक के ऑफिशियल ऐप को ओपन करते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। Facebook page को रीएक्टिवेट करने के लिए आपको टॉप पे थ्री लाइन वाला ऑप्शन दिया, आपको इस थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप थ्री लाइन पे क्लिक करोगे आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। Then यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी क्लिक कर देना है। तो जिसे आप सेटिंग्स एंड प्राइवेसी क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। Then यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है सेटिंग्स, तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। तो Facebook page को रीएक्टिवेट करने के लिए आपको नीचे की तरफ आ जाना है स्लोली स्लोली। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है ऑडियंस एंड विजिबिलिटी के नीचे पेजेस, तो आपको पेजेस पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप पेजेस पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा पेजेस रीएक्टिवेट योर पेजेस। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है व्यू, तो आपको व्यू पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप व्यू पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको अपना डिलीटेड पेज शो करेगा। तो हमने अभी डिलीट किया था टेक्निक जावाद, यहाँ पे शेड्यूल डेज शो कर रहा है थर्टी डेज। तो Facebook page को रीएक्टिवेट करने के लिए आपको रीएक्टिवेट पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप रीएक्टिवेट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है, switching to technique Jawad. So friend इसी तरीके से आप Facebook page को रीएक्टिवेट कर सकते हो। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।